सांगरिया फांटा पर युवक की गोली मारकर हत्या करने का मामला। पंजाब से प्रोडक्शन वारंट पर आरोपियों को गिरफ्तार कर लाई पुलिस। पुलिस कमिश्नरेट की बासनी थाना पुलिस ने सांगरिया फांटा पर फायरिंग कर हत्या करने के मामले में कार्रवाई करते हुए तीन फरार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इन्हें पंजाब से प्रोडक्शन वारंट पर यहां लाया गया है। आरोपी फायरिंग और हत्या करने के बाद पंजाब की तरफ फरार हो गए थे। इनके खिलाफ पंजाब में भी आर्म्स एक्ट में मामला दर्ज है। फिलहाल तीनों आरोपियों से पूछताछ की जा रही है, जिनमें कई खुलासे होने की उम्मीद है। गौरतलब है कि 8 अक्टूबर को जोधपुर के कृष्णा नगर सांगरिया फांटा क्षेत्र में फायरिंग की घटना हुई थी, जिसमें सुभाष नाम के युवक को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इसके बाद मृतक सुभाष के चाचा चैनाराम ने रिपोर्ट दी थी। बताया कि उनके भतीजे को किसी ने मोबाइल पर Instagram से मैसेज मिलने पर सांगरिया फांटा अर्जुन मोबाइल के पास वाली गली में बुलाया। यह दो लड़के बाइक रोड पर खड़ी करके उनके भतीजे सुभाष के पास आए। इतने में एक लड़के ने उससे बात शुरू की, दूसरे ने पिस्टल निकालकर उसके भतीजे पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिससे उनके भतीजे सुभाष की गोली लगने से मौत हो गई। इसको मामला दर्ज कर पुलिस ने जांच शुरू की। मामले में कार्रवाई करते हुए टीम ने हत्या की वारदात के मुख्य सूत्रधार जितेंद्र विश्नोई पुत्र पप्पाराम विश्नोई इकतीस वर्षीय निवासी खेड़ी सावड़ा पुलिस थाना डांगियावास हाल महादेव नगर बनाड़ को पूर्व में गिरफ्तार किया गया था, जिसे बाद में न्यायिक अभिरक्षा में भेज दिया गया था। मामले में मौके पर फायरिंग करने वाले दोनों आरोपियों और हत्या में शामिल अन्य आरोपियों को नामजद किया गया, जिनकी तलाश के लिए टीमें गठित की गई। इस पर मामले में पुलिस ने अनिल कुमार उर्फ अनिल गोदारा 20 वर्षीय पुत्र शैतान सिंह विश्नोई निवासी कुड़ी पटव पुलिस थाना पंचपदरा, मोहम्मद आसिफ 27 वर्षीय पुत्र मोहम्मद इब्राहिम निवासी वार्ड नंबर 32 मस्जिद वाली गली इंदिरा कॉलोनी पुलिस थाना ट्रांसपोर्ट नगर जिला पाली और भानु सिसोदिया 25 वर्षीय पुत्र मानक दमामी निवासी राजपूत छात्रावास वाली गली इंदिरा कॉलोनी पाली को प्रोडक्शन वारंट पर आज पंजाब से लाया गया। आरोपी घटना के बाद फरारी काटने के लिए जोधपुर से फरार होते हुए बालोतरा उदयपुर से होते हुए दिल्ली पहुंचे। यहाँ से हरियाणा होते हुए पंजाब के मोहाली की तरफ भाग गए थे। 10 अक्टूबर को पंजाब पुलिस की एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स की टीम ने पुलिस थाना डेरा बस्सी मोहाली क्षेत्र में दो अवैध पिस्टल और कारतूस सहित तीन को गिरफ्तार कर जेल भिजवाया गया था, जिन्हें प्रोडक्शन वारंट पर आज जोधपुर लाया गया। तीनों को कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लिया गया है। तीनों से पूछताछ की जा रही है, जिनमें कई खुलासे होने की उम्मीद है।